सभी को नमस्कार, मैं Sumit Jaiswal, एक इलेक्ट्रिकल और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियर। यहाँ आप देख सकते हैं कि E S D flooring system लगाया जा रहा है। इसके बारे में डिटेल में आने वाली वीडियो में आपको बताऊंगा। अभी हम देख लेते हैं कि copper plate earthing कैसे होती है। और ये जो कॉपर स्ट्रिप्स आप देख रहे हैं फ्लोर से निकल रही हैं, यहीं पर हम अपनी लास्ट में Copper wire को यहाँ पे कनेक्ट करेंगे। तो सबसे पहले हमने यहाँ पर सुनील और मैंने 20 किलो salt और 20 किलो coal लिया है। salt और coal डालने का रीज़न है कि ये सॉइल को परमानेंटली वेट रखेगा। coal बेसिकली एक कार्बन से ही बना है जो एक अच्छा कंडक्टर है और अर्थ के रेजिस्टेंस को कम रख करता है। salt एक अच्छा इलेक्ट्रोलाइट है जो कंडक्टिविटी अच्छी रखेगा और अर्थ भी वेट रहेगी। मॉइस्चर का रहना सॉइल में बहुत ही इम्पॉर्टेंट है क्योंकि सॉइल अपने आप में एक अच्छा कंडक्टर नहीं है, तो मॉइस्चर जितना बना रहेगा उतना बेटर है। यहाँ आप देख सकते हैं कि हमने 20 फीट गहरा पिट या गड्ढा हमने किया है जो कि एक छोटे मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेस या आ, कोठियों वगैरह के लिए सफिशिएंट है। और सुनील ने अपने हाथ में एक Copper wire अभी ली है जो कि आठ नंबर की Copper wire हमने चूज़ करी है, जिसका वेट करीबन दो किलो दो सौ ग्राम है और लेंथ हमने करीबन चौबीस फीट ली है। तो इसको सीधा करने के लिए सुनील ने ये तरीका लगाया है। अगर आप अकेले हैं तो आप भी इस तरीके से कर सकते हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि हमने चार बाय चार की copper plate भी यूज़ करी है। कॉपर क्यों इस्तेमाल होता है earthing में, उसके दो मेन रीज़न हैं। पहला, ये एक हाई डिग्री कनेक्टिविटी प्रोवाइड करता है और दूसरा कि इसमें जंग की प्रॉब्लम नहीं आती, करोजन की प्रॉब्लम नहीं आती। तो copper plate जो है और Copper wire जो है एक बहुत ही अच्छा मटेरियल है इसमें यूज़ करने के लिए। तो Copper wire को अच्छे से हमने Brass के पेचेस के साथ इसके अंदर यहाँ पे लगा दिया है। अगर आपके पास प्लायर है तो आप प्लायर का यूज़ कीजिए, प्लायर से ये और बेहतर तरीके से लग पाएगा। यहाँ पे हमने earthing केमिकल लिया है जिसका नाम बेंटोनाइट है, जो हमने पानी में मिक्स करके इस 20 फीट गहरे पिट के अंदर डाल रहे हैं। बेंटोनाइट जो केमिकल अर्थ का रेजिस्टेंस को कम रखेगा और इसमें मॉइस्चर भी अच्छा बना के रखेगा, जो कि earthing के लिए बहुत ही ज़रूरी है। तो यहाँ पे हमने सबसे पहले copper plate जो हमने कनेक्ट करी थी Copper wire के साथ, उसको डाल रहे हैं अंदर, ठीक है। तो थोड़ी बीच बीच में वीडियो को मैं फास्ट फॉरवर्ड भी कर रहा हूँ ताकि शॉर्ट में आपको अच्छी इन्फॉर्मेशन मिल पाए। अब हमने इसके अंदर अपना कॉपर और salt का मिक्सचर डालना शुरू किया है, सबसे नीचे copper plate को रखकर, और अब हमने इसके ऊपर ये डालना शुरू किया है। अब एक बाल्टी और पानी हम इसके अंदर डालेंगे।
तो आप देख सकते हैं अभी किस तरीके से नज़र आ रहा है। तो अब अब यहाँ पे आप देखिए कि सुनील जो है chikni mitti को अलग कर रहा है। तो वही आपको बताया कि सॉइल जो है वो चिकनी रहेगी और जितनी गीली उसमें कितना मॉइस्चर बना रहेगा वो ज़रूरी है। अब इसमें chikni mitti क्यों डाली जा रही है वो देख लेते हैं। इसका रीज़न सबसे बड़ा मेन यही है कि ये पोरोसिटी बनाए रखेगा। पोरोसिटी का मतलब है कि पानी का साइकिल इस पिट के अंदर अच्छा रहेगा और हमेशा ह्यूमिडिटी पूरे पिट के अंदर अच्छी बनी रहेगी। एक बाल्टी पानी अब इसमें सुनील और डाल रहे हैं। तो आप सुनील को नीचे दिए गए नंबर से भी कांटेक्ट करके नोएडा में कोई भी Electrician की रिक्वायरमेंट है, कुछ भी काम आपको आपको करवाना है तो आप सुनील को कॉल करके बुला सकते हैं या हमें भी आप कांटेक्ट कर सकते हैं। हम आपको सुनील का नंबर प्रोवाइड करेंगे और आपको आपका काम जो भी होगा वो आपका करवाएंगे। तो यहाँ पे अब ये chikni mitti सुनील इसके अंदर भर रहे हैं, अच्छे से दबा रहे हैं उसको अंदर, ठीक है। तो सारा जो आपका सॉल्ट और कोयले का था मिक्सचर वो भी सारा हमने इसमें डाल दिया है। बस अब लास्ट में इस Copper wire को हम अंदर ERD फ्लोरिंग सिस्टम से कनेक्ट कर देंगे और पिट के ऊपर एक चैम्बर बना देंगे और हमारी earthing कंप्लीट हो गई है यहाँ पे। Thank you so much for watching this video. Please subscribe the channel.